घुर घाट पंचायट से वाड संख्या 10 से वाड सदस से उमिद्वार शलेश भाती ने पूरे पंचायट के जनता को तिपावली एवम छठ की धेर सारी शुब कामनाय दी इसके सांथ सांथ उन्होंने अपना घोशना पत्र भी जारी किया अपने घोशना पत्र में उन्होंने कहा कि बिलवा PWD सडक से लिकर पाठक जी के मकान तक वे अप्रेल 2023 से सडक निर्माड कारे शुरू कर देंगे इसके सांथ सांथ जनवरी 2023 से ही PWD से बथानी होते हुए माटाली अस्थान तक पकी सडक का निर्माड करेंगे इसके सांथ सांथ माई 2012 में ही जरदार पूराने विद्याले का पुनह निर्माड करवाना तथा शिक्षा के छेतर में सुधार कराने का भी इन्होंने घोशना किया है इसके सांसांत ठाकूर भारती के घर से दक्षिनर रमायन भारती के खेत तक पक्की सडक का निर्माड का भी इन्होंने अपने घोशना पत्र में चर्चा किया है इसके सांसांत मार्च 2023 से ही P.W.D. सड़क से गुलाब चंद साह के घर तक नालेका निर्माड कराने का इन्होंने घोशना किया चंद्रमा भारती के घर से लेकर संजे भारती के घर तक सड़क निर्माड और गौतम भारती की दुकान से शिरिकांत भारती के घर तक सड़क निर्माड पोखरा के जरजरदार घाड का निर्माड का पुनाह निर्माड कराना राशन काड एवम इंद्रा आवास के समधान के लिए उचीत कदम उठाने का इन्होंने घोशना किया है इसके साथ इन्होंने कहा कि जून 2022 तक गाउं के बीच में एक हाई मस्ट लाइट यानि की एक बड़ी उची लाइट लगवाने का इन्होंने घोशना किया है इसके साथ जगत भारती के द्वार पर तथा कालीमा के पास जरजरदार कुए का पुनह निर्मार कराना और ठाकूर भारती के घर से रमाशंकर भारती के घर तक होते हुए सतेंद्र भारती के घर तक साड़क निर्मार की इन्होंने बात की है